Hello and welcome you all. मेरा नाम है शांतनु शुक्ला और आज हम समझने जा रहे हैं कि NTA NET paper जो है वो हम सिर्फ 60 डेज में क्वालिफाई कैसे करें। ओके, देखो लोगों के मन में बहुत डाउट रहता है कि भाई हमें छः महीने सिक्स मंथ्स चाहिए या हमें वन ईयर लगेगा। नहीं, I am saying कि सिर्फ 60 डेज, सिर्फ 60 days more than enough to qualify NTA NET JRF in management. ठीक है, बाकी सब्जेक्ट्स का मेरे को नहीं पता, बट अगर सिर्फ मैनेजमेंट आपको समझना है तो 60 days is more than enough to qualify JRF। I assure you, NET नहीं JRF qualify करने के लिए। ठीक है, देखिए सिंपल तरीका है, समझाता हूँ, समझ लीजिए। देखिए ये वीडियोस जो है पार्ट्स में डिवाइडेड है, छह पार्ट्स में डिवाइडेड है। तो अगर आप मान लीजिए भाई कि आपका ये पहला टाइम आप NTA NET को शुरुआत से जानना चाहते हैं तो इंट्रोडक्शन से देख लीजिए। इनकेस आप थोड़ा बहुत जानते हैं प्रिपरेशन कैसे करनी है, सोर्स क्या होंगे, या स्टडी कैसे करना है, या कितना स्कोर चाहिए, जो आपको समझना हो उसके अकॉर्डिंग आपको टाइम स्लॉट जो हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे, वहां पे देख करके आप इस चीज़ को समझ लें और वहां से आप देख सकते हैं वीडियो को। ठीक है, तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं इन्फॉर्मेशन के साथ। ठीक, ओके, पहली चीज़ है इंट्रोडक्शन टू NTA NET। ठीक है, तो देखिए NTA NET जो होता है आपके दो पेपर का कंसिस्ट होता है। पहला पेपर जो होता है उसमें 50 क्वेश्चन आते हैं। ठीक है, अलग अलग टॉपिक से 50 क्वेश्चन आते हैं। और पेपर टू जो होता है वो आपका सब्जेक्ट स्पेसिफाइक हो, होता है। ठीक है, तो ये होता है सब्जेक्ट स्पेसिफिक और ये जो होता है कॉमन पेपर होता है। तो ये जो है सबका कॉमन आएगा और ये जो होता है इस सब्जेक्ट स्पेसिफाइड आता है। ठीक है, अभी हम दोनों का कोर्स और सिलेबस देख लेंगे। ठीक है, देखो क्या है कि आपको जो दोनों पेपर हैं वो अलग अलग क्वालिफाई करना भी जरूरी है। ऐसा नहीं कि ओवरऑल आपने क्वालिफाई कर लिया तो आपको JRF मिल जाएगा, नहीं, दोनों पेपर में मिनिमम आपको 40% मार्क्स चाहिए तब आप ओवरऑल JRF के लिए एलिजिबल हो गए। ठीक है, तो देखो पेपर वन जो होता है आपका 50 मार्क्स 50 क्वेश्चन होते हैं और हर क्वेश्चन दो मार्क्स का होता है। ठीक है, और पेपर टू जो होता है उसमें 100 क्वेश्चन होते हैं और इसमें भी सारे क्वेश्चन जो होते हैं टू मार्क्स के होते हैं, यानी कि टोटल कितना हो गया 50 क्वेश्चन हो गया प्लस 100 क्वेश्चन, यानी कि 150 क्वेश्चन आते हैं और टोटल टू से मल्टीप्लाई कर दें तो 300 नंबर्स का पेपर आता है टोटल आपका। जो पेपर आएगा वो कितने का आएगा, वो पेपर आपका आएगा 300 मार्क्स का। I hope यहाँ तक क्लियर हो गया होगा। ठीक, तो चलिए आगे देखते हैं। अब बात कर लेते हैं कि सिलेबस क्या। देखिए यहाँ पे पेपर वन का सिलेबस देख लेते हैं। ठीक है, तो पेपर वन में पहला जो टॉपिक आता है वो आता है टीचिंग एप्टीट्यूड, यानी कि जब आप टीचिंग भविष्य में करोगे तो वो कैसे करोगे और बच्चों से रिलेटेड क्वेश्चन रहते हैं। अगला है रिसर्च एप्टीट्यूड। आप अगर सपोज करो पीएचडी करोगे तो पीएचडी में रिसर्च करने के लिए जो बेसिक टर्मिनोलॉजी जाननी जरूरी है वो सब यहाँ पे पूछी जाती हैं। ठीक है, तो वो पीएचडी वालों के लिए होता है। अब यहाँ पे रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, जो मैंने कॉम्प्रिहेंशन लिख रखा है ये आपका रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन है। ठीक है, तो यहाँ पे एक पैराग्राफ दिया होता है, उससे आपको पांच क्वेश्चन दिए रहते हैं। ठीक, अब आता है कम्युनिकेशन। तो ओवरऑल कम्युनिकेशन का प्रोसेस से लेकर के कम्युनिकेशन कैसे होता है, ये सारे टॉपिक जो आते हैं कम्युनिकेशन चैप्टर में आपके आते हैं। अगला टॉपिक है मैथमेटिकल रीजनिंग एंड एप्टीट्यूड। देखिए जो रीजनिंग और एप्टीट्यूड पार्ट है ये आपका काफ़ी ज़्यादा आसान रहता है और कुछ बच्चों के लिए काफ़ी ज़्यादा टफ भी रहता है, बट अगर आप मेरे से समझेंगे तो आई विल मेक श्योर कि आपको बेस्ट और आसानी से समझाया जा सके, ठीक है। अगला है लॉजिकल रीजनिंग, इसमें रीजन बेस्ड आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। फिर आता है डाटा इंटरप्रिटेशन। इसमें क्या होता है, कई बार आपको एक ग्राफ दिया रहता है या कई बार आपको एक टेबल दी रहती है, उस टेबल के बेस पे फाइव क्वेश्चन दिए रहते हैं, उन फाइव क्वेश्चन के आपको आंसर निकालने होते हैं, ठीक है। ईजी होते हैं, बस अगर आप एक बार समझ लें तो। एट चैप्टर है इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी। देखिए आजकल आपके कंप्यूटर का यूज बहुत बढ़ गया है, जैसे कि आप अभी भी आप वीडियो देख रहे हैं तो हो सकता है लैपटॉप में देख रहे हो या मोबाइल में देख रहे हो, तो ये भी आपका इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी के अंदर ही आता है। तो इसलिए एज अ फैकल्टी या एज अ रिसर्चर हमें ये चीज़ जानना ज़रूरी है, ठीक। नाइन्थ टॉपिक है पीपल डेवलपमेंट एंड इन्वायरमेंट। देखिए जैसे जैसे हम लोग पढ़ रहे हैं और आगे बढ़ रहे हैं तो हम लोग देख रहे हैं कि लोगों पे और इन्वायरमेंट पे कैसा इम्पैक्ट पड़ रहा है। तो अगर हम चाहते हैं कि भविष्य में अच्छा इन्वायरमेंट रहे या भविष्य में अच्छा लोगों पे इम्पैक्ट पड़े तो हमें आज से ही उसके लिए कोशिश करनी पड़ेगी। और कोशिश हम कब करेंगे, जब हम उसके बारे में नॉलेज रखें। तो उसकी नॉलेज हमें कहाँ इस टॉपिक में मिलती है, नाइन्थ। और लास्ट है हायर एजुकेशन सिस्टम। देखिए सपोज कीजिए आप NTA NET management के अंडर पेपर दे रहे हैं या NTA NET का पेपर देना चाह रहे हैं, तो क्या है, आप या तो पीएचडी करेंगे या फिर आप लेक्चरर बनेंगे, ठीक है। तो कंडीशन क्या है, जब आप हायर एजुकेशन की आपको नॉलेज होगी तभी आप बच्चों को बेटर तरीके से पढ़ा पाएंगे। तो ये फर्स्ट पेपर का सिलेबस हो गया, ठीक है। और ये कॉमन है, ये सबके लिए, चाहे जो सब्जेक्ट हो आपका, ठीक, चाहे मैनेजमेंट हो, कॉमर्स हो, इकोनॉमिक्स हो, सबके लिए ये कॉमन है, ठीक। इसके बाद बात करते हैं प्रॉपर मैनेजमेंट सब्जेक्ट की, ठीक है, जो कि आपको इस चैनल पे मिल जाएगा, ठीक। तो पहला जो टॉपिक है वो आता है मैनेजमेंट एंड मैनेजरियल इकोनॉमिक्स। तो यहाँ पे बेसिक कॉन्सेप्ट ऑफ मैनेजमेंट और मैनेजरियल इकोनॉमिक्स के कॉन्सेप्ट रहते हैं। दूसरा टॉपिक है organisational behaviour and introduction to human resource management, ठीक है। तो यहाँ पे ये ह्यूमन रिसोर्स या एचआर डिवीजन से, डिपार्टमेंट से जुड़े हुए ये दो टॉपिक हैं। सेकंड और थर्ड जो यूनिट है वो आपके एचआरएम यानी ह्यूमन रिसोर्स मैनेजमेंट टॉपिक से जुड़े हैं। उसी तरह फोर्थ और फिफ्थ टॉपिक जो है ये आपके फाइनेंशियल या फिर आपके समझ लो फाइनेंशियल डिपार्टमेंट में जो आपने पढ़ा है उससे रिलेटेड जुड़े हुए हैं, ठीक है। तो ये आपका एचआरएम का हो गया, ये फाइनेंस का हो गया, और सिक्स्थ और सेवन्थ यूनिट जो है वो ज़्यादातर आपका मार्केटिंग के लिए बेस्ड है, ठीक है। तो मार्केटिंग बेस्ड है। अब बात आती है एट्थ यूनिट की। तो इस एट्थ यूनिट आपने स्टैटिक्स एंड प्रोबेबिलिटी, अगर आपने एमबीए कर रखा है या मैनेजमेंट में किसी भी तरह डिग्री ली है आपने, तो आपने ये स्टैटिक्स एंड प्रोबेबिलिटी ऑलरेडी पढ़ी होगी। तो यहाँ पे हम सिर्फ एक बार अच्छे से रिवीजन कर लेंगे ताकि आपको इजी पड़े, ठीक है।
अगला है ninth unit international business and information technology. देखिए जैसे मैंने आपको बताया आजकल हम लोग जो रह रहे हैं ग्लोबलाइजेशन के एरा में रह रहे हैं, तो फिर इंटरनेशनल बिजनेस बहुत कॉमन चीज़ है। तो हमें ये समझना पड़ेगा इंटरनेशनल बिजनेस काम कैसे करता है, एक कॉन्टिनेंट से दूसरे कॉन्टिनेंट में हम सामान कैसे पहुंचाते हैं, क्या प्रोसेस है, ठीक है। तो ये सब हमें समझना पड़ेगा। और क्या है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी। तो भाई इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी की आज ज़रूरत बहुत ज़्यादा पड़ती है। जैसे वर्ल्ड वाइड वेब जो है, डब्ल्यू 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 जो है, इसकी वजह से आज हम लोग कम्युनिकेशन इंटरनेशनली ईजी कर पा रहे हैं। तो हमें थोड़ा सा इससे रिलेटेड जुड़ा समझना पड़ता है। और लास्ट है एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट। एक बात देखिए, आजकल के दौर में सबसे ज़्यादा सरकार जोर दे रही है एंटरप्रेन्योरशिप डेवलपमेंट में। तो ये मान के चलिए ये टॉपिक एक तो ईजी है और दूसरी चीज़ इससे क्वेश्चन ज़्यादा आने पक्का ही रहता है। तो आपके कम से कम सात से आठ क्वेश्चन तो इस टॉपिक से आ जाते हैं और छोटा टॉपिक है, ठीक है। तो हम ये भी सीखेंगे और ये अगर आपको एनटीए नेट ना सही तो आपके प्रैक्टिकल लाइफ में भी बहुत हेल्पफुल रहेगा, ठीक है। तो आई होप आपको ये बेसिक समझ में आ गया होगा कि एनटीए नेट का जो है कि बेसिक सिलेबस क्या होता है, एनटीए नेट में क्या-क्या आता है।